जय मां कात्यायनी। स्वागत है मित्र आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों,
दोस्तों आपकी मौत को निमंत्रण दे रही है। आपके ही घर में पड़ी हुई यह तीन चीजें, इनको तुरंत बाहर निकाल देना, वरना आपकी जिंदगी में बहुत बड़ा भूचाल आ जाएगा। दोस्तों आपके पूरे परिवार को भुखमरी सहना पड़ेगी, कंगाली सहना पड़ेगी, यहां तक कि अकाल मृत्यु तक का डर आपको सताने लगेगा। दोस्तों गंभीर बीमारियां आपको सता सकती हैं। दोस्तों क्योंकि नवरात्रि का त्योहार आ रहा है, माता रानी नौ दिनों के लिए धरती पर विचरण करने आती है, अपने भक्तों की मुराद पूरी करने आती है। दोस्तों माना जाता है कि अगर भक्त सच्चे मन से माता रानी की आराधना करें, पूजा अर्चना करें, माता रानी से सच्चे मन से पुकार लगाएं, तो माता रानी दोस्तों भक्तों की हर मुराद पूरी करती है। लेकिन आपके घर में कुछ ऐसी चीजें पड़ी हुई हैं जो माता रानी को गुस्सा दिला सकती है, माता रानी को क्रोध दिला सकती है। अगर नवरात्रि से पहले आपने यह चीजों को बाहर नहीं कराया तो आपकी जिंदगी में परेशानियां और बढ़ सकती हैं। दोस्तों क्योंकि नवरात्रि आ रही है, नवरात्रि में दोस्तों घर में सकारात्मक ऊर्जा का होना बहुत ज्यादा जरूरी है, लेकिन आपके घर में कुछ ऐसी चीजें पड़ी हुई हैं जो आपके घर में नकारात्मक ऊर्जाओं को आकर्षित करती रहती हैं। दोस्तों वह चीजें कौन सी है, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों आपको मैं बता दूं कि आप तो जाने अनजाने में बहुत सारी चीजें अपने घर में लाते रहते हैं। बहुत सारी चीजें आपके घर में पहले से पड़ी हुई हैं, कुछ चीजें सालों से पड़ी हुई हैं, कुछ चीजें नई नई आप लाए हुए हो। आपको तो पता भी नहीं है कि क्या चीज घर में रखना चाहिए और क्या चीज घर में नहीं रखना चाहिए। दोस्तों कुछ ऐसी चीजें होती है जो अपने अंदर नकारात्मक शक्तियों को आकर्षित करती है और कुछ चीजें ऐसी होती है जो अपने अंदर सकारात्मक चीजों को आकर्षित करती है। यानी कि दोस्तों आपके घर में कुछ ऐसी चीजें पड़ी हुई हैं जो अपनी ओर नकारात्मक ऊर्जा, जैसे कि प्रेत आत्माएं हो गई, बाधाएं हो गई, इनको आकर्षित करती है। और जिस घर में नकारात्मक शक्तियां होती हैं उस घर में कभी भी भगवान नहीं वास करते हैं, ना ही कुल देवता वास करते हैं। उस घर में हमेशा परेशानियां आती रहती हैं। उस घर के लोग हमेशा बीमार रहते हैं। व्यापार और नौकरी में बहुत मुश्किलें आती हैं, बहुत कर्ज की समस्या उनको भुगतनी पड़ती है। दोस्तों उस घर में हमेशा झगड़े होते रहते हैं, उस घर में कभी भी खुशियां नहीं रहती है, ना ही लक्ष्मी ठहरती है उस जगह। तो दोस्तों आपको मैं उन चीजों के बारे में बताने वाला हूं, क्योंकि आपके घर में दोस्तों, पिछले कई सालों से कुछ ऐसी चीजें पड़ी हुई हैं जो अपने अंदर बहुत सारी नकारात्मक ऊर्जाओं को लिए बैठी है। दोस्तों, अगर आपने तुरंत इनको बाहर नहीं कराया तो यह आपकी मौत को भी दोस्तों निमंत्रण दे सकती है। दोस्तों, कई बार आपने देखा होगा कि आपके घर में कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो सालों साल एक ही जगह रहती है, जैसे कुछ अलमारी हो गई, कोई इलेक्ट्रॉनिक उपकरण हो गया। दोस्तों, कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो काफी अच्छी होती है, यानी कि अगर हम बाजार से कुछ चीजों को खरीद कर अपने घर में लाते हैं तो उस चीज के जैसे ही हमारे घर में आती है, तब से हमारी जिंदगी में सब कुछ अच्छा होने लगता है, तब से हमारी जिंदगी में बहुत खुशियां आने लगती हैं। लेकिन कुछ चीजें ऐसी भी होती हैं जब हमारे घर में वह आती है तो उस चीज के आने के बाद से हमारे घर में बहुत बड़ी-बड़ी परेशानियां आना शुरू हो जाती है, बीमारियां लगना शुरू हो जाती है, घर के लोगों को लड़ाई झगड़े होना शुरू हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये चीजें बहुत ज्यादा इफेक्ट करती हैं हमारे घर की एनर्जी को। दोस्तों, दो प्रकार की ऊर्जाएं होती हैं, एक सकारात्मक ऊर्जा और एक नकारात्मक ऊर्जा। अगर हमारे घर में नकारात्मक ऊर्जा हो तो हम अपने जीवन में कभी भी तरक्की हासिल नहीं कर सकते, कभी भी जीवन में आगे नहीं बढ़ सकते। इंसान चाहे कितनी ही मेहनत कर ले तो भी वह आगे नहीं बढ़ पाता है। और दोस्तों, त्योहारों का समय आ चुका है। जी हां, त्योहारों का समय आ चुका है। नवरात्रि आने वाली है, माता रानी आपके घर पधारने वाली है दोस्तों। जी हां, माता रानी जब आपके घर में पधारेंगे और अगर आपके घर में यह तीन चीजें पड़ी हुई रहेगी तो माता रानी आपके घर में बहुत ज्यादा क्रोध बरसाएगी। माता रानी आपके ऊपर कृपा बरसाना तो दूर, आपके ऊपर और उल्टा क्रोध हो जाती है। दोस्तों, इसलिए उन चीजों को बाहर निकालना बहुत जरूरी है दोस्तों, वरना आपकी जिंदगी में फिर खुशियां नहीं आएगी। देखिए, त्योहारों का समय है, त्योहारों में सकारात्मक ऊर्जा, यानी कि देखिए माता रानी हमारे घर में आती है। माता रानी किसी भी रूप में हमारे घर में आ सकती है दोस्तों। और अगर आपके घर में यह गलत गलत चीज पड़ी हुई होगी तो फिर माता रानी आपके घर में कैसे आएगी? माता रानी तो आपके घर के द्वार से ही पलट जाएगी दोस्तों, और बल्कि आपके ऊपर क्रोधित भी हो सकती है, आपसे नाराज भी हो सकती है। इसीलिए इन चीजों को घर से बाहर करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो दोस्तों, बिना देर करते हुए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, यह जो नवरात्रि का त्योहार है नौ दिनों का है और इस बार नवरात्रि तीन अक्टूबर से शुरू हो रही है। और दोस्तों, इस नवरात्रि पर एक दुर्लभ संयोग बन रहा है। नवरात्रि के दिन ही दोस्तों सूर्य ग्रहण लग रहा है। जी हां, नवरात्रि के दिन ही सूर्य ग्रहण लग रहा है, जिससे यह नवरात्रि का त्योहार और भी ज्यादा खास हो जाता है। दोस्तों, ग्रहण का मतलब यह नहीं कि सब कुछ खराब होना। देखिए, कभी-कभी ग्रहण खुशियां भी अपने साथ लाता है और इस बार नवरात्रि का त्योहार ग्रहण के साथ आ रहा है, यानी कि खुशियां और डबल हो सकती है।
दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि ग्रहण के साय में नवरात्रि की शुरुआत होगी, लेकिन भारत में ग्रहण नहीं दिखेगा, इसलिए चिंता की कोई बात नहीं है। दोस्तों, नौ दिनों तक माता रानी के अलग अलग नौ रूपों की पूजा हम करेंगे। आज इस वीडियो में कुछ खास उपाय भी मैं बताऊंगा। जी हां, एक उपाय भी मैं आपको बताऊंगा जो आप नवरात्रि के शुरू होने से पहले ही कर देंगे तो बहुत जल्दी आपको आपकी सारी मुरादें पूरी हो जाएंगी। आपका व्यापार बहुत अच्छा चलने लगेगा, नौकरी भी बहुत अच्छी चलने लगेगी। दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि अगर आप भी माता दुर्गा की कृपा पाना चाहते हैं तो नवरात्रि शुरू होने से पहले कुछ चीजों को घर से बाहर निकालना बहुत जरूरी है, क्योंकि इन चीजों का आपके जीवन पर और आपके घर परिवार पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ सकता है। दोस्तों, पहली चीज के बारे में मैं बताऊं उससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए, वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इतनी महत्वपूर्ण है कि दोस्तों आपकी पूरी जिंदगी इस पर निर्भर करती है, क्योंकि नवरात्रि का त्योहार आने वाला है, इसलिए इस वीडियो को हल्के में लेने की भूल मत करना। अभी के अभी जाएं और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में तीन बार जय मां दुर्गा, जय मां दुर्गा, जय मां दुर्गा जरूर लिखिएगा। माता रानी का त्योहार आने वाला है और जो भी व्यक्ति जय मां दुर्गा लिखेगा उनको अगले 24 घंटों में बहुत बड़ी बड़ी खुशियां मिलेगी। दोस्तों, पहली चीज है वह है लड़ाई झगड़ा। जी हां दोस्तों, नवरात्रि शुरू हो रही है, उससे पहले ही आपको लड़ाई झगड़ा करना बंद कर देना है। देखिए, जिस घर में आए दिन लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, छोटी छोटी बातों में किचकिच होती रहती है, उस घर में सकारात्मक ऊर्जा नहीं ठहरती है। उस घर में नकारात्मक ऊर्जा बहुत जल्दी वास करती है। दोस्तों, तो कृपया करके आज से ही अपने घर में छोटी छोटी बातों को लेकर किचकिच ना करें, खासकर की महिलाएं। दोस्तों, बहुत ज्यादा किचकिच करती रहती हैं। छोटी छोटी बातों में अपने बच्चों को भी लाड़ दुलार से रखें, उनको डांटे ना, क्योंकि नवरात्रि का त्योहार है। माता रानी बच्चों से बहुत प्रेम करती है। दोस्तों, जिस घर में खुशियां रहती हैं, जिस घर में हंसी खुशी का माहौल रहता है, उसी घर में माता रानी ठहरती है। दोस्तों, तो नवरात्रि शुरू होने से पहले ही यह जो गलत आदतें हैं लड़ाई झगड़ों की, इनको दूर कर देना। दूसरी चीज है दोस्तों, अगर आपके घर में बंद घड़ी पड़ी हुई है या कोई बंद इलेक्ट्रॉनिक सामान पड़ा हुआ है, जैसे कि किसी का फ्रिज खराब हो गया हो, किसी का पंखा खराब हो गया हो, किसी का कूलर खराब हो गया हो, तो यह जो बंद पड़ी हुई चीजें हैं इनको या तो सुधार लें या तो उनको बाहर कर दे अपने घर से, क्योंकि यह जो बंद चीजें होती है अपनी और नकारात्मक शक्तियों को आमंत्रित करती है, बहुत अशुभ माना जाता है दोस्तों। दोस्तों, खास करके पूजा पाठ और मंगल कार्यों में जो यह चीजें होती हैं जो बंद होती है, यह बहुत अशुभ होती है दोस्तों।
इसलिए बिना देर किए इन चीजों को या तो सही करवा लें या तो हटा दे अपने घर से, क्योंकि इसकी वजह से आपकी तरक्की में रुकावट आ सकती है। आपके घर में बहुत गंभीर गंभीर बीमारियां लग सकती हैं। आपको परिवार के जो बड़े बड़े लोग होते हैं उनको गंभीर बीमारियां लग सकती हैं। उनका दिमाग दोस्तों अस्त व्यस्त भी हो सकता है, इसलिए कृपया करके जो घर में बंद पड़ी हुई चीजें हैं या तो उनको सुधार ले या तो उनको घर से बाहर कर दे। अगली चीज है दोस्तों पुराने वस्त्र। जी हां, अगर आप अपने वस्त्रों को नहीं पहनते हैं, आपके घर में बहुत ज्यादा पुराने कपड़े हैं, तो या तो उनको घर से बाहर कर दे या फिर उनको अपने अच्छे उनको धो ले और उनको वापस रख दे। जी हां, देखिए अक्सर लोगों की आदत होती है कि कपड़ों को पहन लेते हैं और बिना धोए इधर उधर पटक देते हैं, अलमारी में पटक देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करें। देखिए, अगर कोई पुराने कपड़े पड़े हुए हैं तो या तो उनको घर से बाहर कर दे, अगर काम नहीं आ रहे हो तो, और अगर काम आते हैं, आपको अच्छा लगता है उन कपड़ों को रखना, तो आप उनको अच्छे से धो लें और वापस से अपने घर में अलमारी में रख दें। वरना दोस्तों जो पुराने वस्त्र होते हैं वह अपनी ओर नकारात्मक ऊर्जाओं को आकर्षित करते हैं। पुराने कपड़ों में हमारा दोस्तों मल और हमारा मेल दोस्तों समाया होता है, हमारी ऊर्जा समाई होती है, और उन कपड़ों में बहुत समय तक अगर कोई हलचल ना हो, उन कपड़ों को अगर हम एक ही जगह पर रखें बहुत समय तक, तो वह कपड़े हमारी और नकारात्मक शक्तियों को, प्रेत आत्माओं को, बाधाओं को, भूत प्रेतों को आकर्षित करने लगते हैं। दोस्तों तो कृपया करके अपने घर के जितने भी पुराने कपड़े हैं या तो उनको धो लें, नहीं धो सकते हैं तो घर से बाहर कर दें। जो पुराने वस्त्र हैं उनको तो घर में रखना ही नहीं चाहिए। अब अगली चीज दोस्तों जिसे मैं बता रहा हूं वह है खंडित मूर्तियां। जी हां दोस्तों, आपके घर में कई सारे भगवानों की तस्वीरें हो सकती हैं, कई सारे भगवानों की खंडित मूर्तियां हो सकती हैं, कई सारे भगवानों के फोटो भी हो सकते हैं जो कई सालों से ऐसे ही पड़े हुए हैं, जिनकी आप पूजा भी अच्छे से नहीं कर पाते हैं। दोस्तों देखिए, आप अपने घर में ज्यादा से ज्यादा दो या तीन भगवानों की फोटो रखा करें, दो या तीन भगवानों की तस्वीर या फिर मूर्ति रखा करें। इससे ज्यादा आप अपने घर में ना रखें, क्योंकि इनकी समय पर पूजा भी नहीं कर पाते हैं लोग, और इनकी समय पर दोस्तों सम्मान भी नहीं कर पाते हैं, जिससे फिर यह जो चीजें हैं अपनी और नकारात्मक शक्तियों को आमंत्रित करने लगती है और भगवान भी हमें श्राप देते हैं। दोस्तों इसलिए कोशिश करें कि आप अपने घर में ना ही फटे पुराने दोस्तों फोटो रखें, भगवान के ना ही खंडित मूर्तियां रखें। आपको मैं बता दूं, टूटी हुई मूर्तियां अगर रखी है तो नवरात्रि से पहले बाहर कर दे, क्योंकि यह जो मूर्तियां हैं दुर्भाग्य का कारण बनती है। लोगों के घर में कर्ज क्यों होता है? इसीलिए तो होता है। लोग कर्ज से इसीलिए परेशान होते हैं, इसलिए इनको नदी या तालाब में विसर्जित कर दे, बहुत अच्छा रहेगा दोस्तों। वहीं दोस्तों, अगर आपके घर में कबाड़ बहुत ज्यादा पड़ा हुआ है पुराना या फिर अखबार की रद्दी हो, पुराने लोहे के सामान हो, तो जो कबाड़ है उनको भी जितनी जल्दी हो सके घर से बाहर कर दें, क्योंकि नवरात्रि का समय है, माता रानी किसी भी रूप में आपके घर पधार सकती है और आपको आशीर्वाद दे सकती है दोस्तों। और ऐसे में अगर आपके घर में गंदगी होगी, कबाड़ पड़ा होगा, तो माता रानी फिर आपके घर में कैसे आएगी दोस्तों, इसलिए ऐसा ना करें। साथ ही अगर आपके घर में दोस्तों तुलसी के पौधे हैं या फिर मनी प्लांट है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आपके घर में कोई और जंगली पौधा लगा हुआ है, मान लीजिए आपके घर में कोई भी अवांछित पौधा जो आपके घर में नहीं होना चाहिए, यानी कि जो ऑटोमेटिक कोई पौधा आपके घर में उग गया है, घर के गमले में हो या घर के आसपास हो, तो उनको तुरंत उखाड़कर फेंक दें, क्योंकि ये जो जंगली पौधे होते हैं अपनी ओर नकारात्मक शक्तियों को आकर्षित करते हैं। आप अपने गार्डन में, अपने घर के गमलों में, साथ ही अपने घर के जो बाहर जमीन होती है वहां पर भी देखें कि कहीं कोई जंगली पौधे तो नहीं है। अगर है तो तुरंत उनको उखाड़ कर फेंक दें और अपने घर के आसपास, घर की आंगन में भी काफी अच्छे से सफाई करें। इस बात का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। अब जो अगली चीज बताने वाला हूं वह बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों, लेकिन नवरात्रि का त्योहार आ रहा है, इसलिए अगर किसी को बाल कटवाने हैं, किसी को नाखून काटने हैं, तो पहले ही यह कार्य कर लेना। त्योहार के नौ दिनों में आपको ना ही बाल काटना है, ना ही नाखून काटना है। दोस्तों, अगर कुछ करना है तो पहले ही कर लेना। माना जाता है कि नवरात्रि के त्योहार के दिनों में अगर कोई नाखून या बाल काटता है तो उससे माता रानी को पीड़ा पहुंचती है, माता रानी को दुख पहुंचता है, माता रानी को भी दर्द होता है। इसलिए कृपया करके ऐसी गलतियां ना करें और अगर आपको काटना है तो पहले ही यह कार्य कर लीजिए। अगली चीज है दोस्तों आपके शरीर के बाल। जी हां दोस्तों, कई लोगों की आदत होती है कि जब वे छोटी बनाते हैं, जब वे बाल उठाते हैं तो उनके बाल में से कुछ बाल बाहर गिर जाते हैं, कंघे में बाल फंस जाते हैं और वे बाल घर में इधर उधर उड़ते रहते हैं, इधर उधर बिखरे हुए रहते हैं। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। अगर आपके घर में टूटे हुए बाल जहां भी है तो उन टूटे हुए बालों को एकत्रित कर ले, इकट्ठा कर ले और उन बालों को घर से बाहर फेंक दे। घर में टूटे हुए बाल नहीं होना चाहिए, क्योंकि यह जो टूटे हुए बाल होते हैं अपनी ओर नकारात्मक और प्रेतात्माओं को आकर्षित करते हैं। मान्यता है कि जो शरीर का बाल होता है टूटा हुआ, वह हमारी दोस्तों सकारात्मक ऊर्जा को लिए हुए होता है और इनकी ओर नकारात्मक ऊर्जा बहुत जल्दी आकर्षित हो जाती है और आपके घर में अगर यह मौजूद रहते हैं तो आपके घर में नकारात्मक शक्तियां बहुत ज्यादा सक्रिय हो सकती है। इसके चलते दोस्तों आपके ऊपर बड़ी बड़ी मुसीबतें आ सकती हैं, जैसे कि एक्सीडेंट, होना, गंभीर बीमारियां होना, घर में दोस्तों तरह तरह के दुर्घटनाएं होना, जैसे कि आग लग सकती है, कोई व्यक्ति सीढ़ियों से गिर सकता है, बच्चों को चोट लग सकती है। इसीलिए दोस्तों ध्यान रखिए कि घर में इधर उधर बाल बिखरने नहीं चाहिए। दोस्तों देखिए, नवरात्रि एक पवित्र त्योहार है। दोस्तों इस दौरान घर को साफ सुथरा रखना बहुत जरूरी होता है, साथ ही नकारात्मक ऊर्जाओं को दूर करना भी बहुत जरूरी होता है। माना जाता है कि इन चीजों को घर से निकाल फेंकने से मां दुर्गा की कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों अगर घर में टूटी हुई मूर्तियां, फटे हुए कपड़े, टूटी हुई घड़ी, टूटा हुआ बर्तन आदि अगर होता है तो यह नकारात्मक ऊर्जा का प्रतीक होता है, इसलिए इनको घर से बाहर बहुत जल्दी निकाल देना चाहिए। साथ ही दोस्तों पुराने अखबार या फिर पत्रिकाएं अक्सर घर में पड़े हुए होते हैं। कई बार शादियों की पत्रिकाएं घर में पड़ी हुई होती हैं, लेकिन इन चीजों को घर में ज्यादा दिनों तक नहीं रखना चाहिए। देखिए, पुरानी पत्रिकाएं अपनी ओर नकारात्मक ऊर्जाओं को आकर्षित कर सकती हैं, इसलिए इन्हें नियमित रूप से फेंकते रहना चाहिए। यानी कि देखिए, पत्रिकाओं पर हमारे भगवान गणेश जी का, माता रानी का भी स्वरूप यानी कि चित्र होता है, तो इनको फेंकना नहीं है, बल्कि इनको नदी में किसी पवित्र जल में प्रवाहित करना है और इनको ज्यादा दिनों तक घर में भी नहीं रखना चाहिए। इस बात का ध्यान रखिए और नवरात्रि का पर्व आने से पहले तो इनको तुरंत आपको बाहर कर देना चाहिए। दोस्तों अब अगली चीज है पुराने जूते चप्पल। देखिए, कई लोगों की आदत होती है कि वे पुराने जूते चप्पलों को संभाल के रखते हैं, इधर उधर पुराने जूते चप्पल पड़े हुए रहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। देखिए, अगर जूते चप्पल उपयोग में आ रहे हैं तो अच्छी बात है, अगर उपयोग में नहीं आ रहे हैं तो उनको घर से बाहर करना ही उचित रहेगा। दोस्तों चाहे जितना लगाव हो आपको अपने जूते चप्पलों के साथ, लेकिन उनको घर से बाहर निकालना निकलना बहुत जरूरी है, क्योंकि यह चीज दोस्तों आपके लिए बहुत खतरनाक साबित हो सकती है। दोस्तों इसलिए कृपया करके इनका ध्यान रखिए। अगली चीज है टूटी हुई झाड़ू। जी हां दोस्तों, अगर आपके घर में टूटी हुई झाड़ू है तो दोस्तों सावधान हो जाइए, जितनी जल्दी हो सके इन टूटी हुई झाड़ू को घर से बाहर कर देना, क्योंकि देखिए झाड़ू का काम है साफ सफाई करना। झाड़ू माता लक्ष्मी का प्रतीक भी होती है दोस्तों, और अगर टूटी हुई झाड़ू जो होती है वह अपने अंदर गलत गलत नकारात्मक शक्तियों को आमंत्रित करती है। इसीलिए कोशिश करिए कि जितनी भी नकारात्मक चीजें हैं, जैसे कि टूटी हुई झाड़ू, इनको तुरंत घर से आप बाहर कर दें। नवरात्रि शुरू होने से पहले अगली चीज जो अनावश्यक सामान होते हैं, देखिए कई बार हमारे घर में कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो बस यूं ही पड़ी हुई होती हैं सालों साल। दोस्तों हमारे घर में बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं, देखिए कई बार।
दोस्तों, इंसान क्या करता है, कुछ चीजें लाता है और उनका उपयोग नहीं करता है, बस उनको ऐसे ही पड़ा रहने देता है। सालों साल बीत जाते हैं, लेकिन वो चीज वहीं पर पड़ी हुई होती है। जैसे कि कोई टेबल हो गई, कोई वस्तु हो गई, कोई इलेक्ट्रॉनिक सामान हो गया, काम नहीं आते हैं, बस पड़ी रहती है। लेकिन एक काम ध्यान रखिए कि इनको या तो थोड़ा सा हिला ले दो तो हमेशा इनको हिलाते रहे, क्योंकि कुछ चीजें दोस्तों हम जब एक जगह पर पड़ी रहती है ना, तो वो अपनी अंदर नकारात्मक चीजों को आकर्षित कर लेती है। मान लेते हैं आपके घर में एक टेबल पड़ी हुई है, वह टेबल पिछले कई महीनों से, कई सालों से एक ही जगह पर पड़ी हुई है, उसका उपयोग ही नहीं हो रहा है। तो दोस्तों वह चीज पड़ी पड़ी एक नकारात्मक ऊर्जा का संसाधन बन जाती है, वह चीज एक नकारात्मक वस्तु बन जाती है और उस चीज के ऊपर नकारात्मक शक्तियां एकदम से आकर्षित होती है। और दोस्तों यह जो चीज होती है ना, बहुत खतरनाक हो जाती है। इसलिए कोशिश करिए कि अगर आपके घर में आपके घर में कोई चीज पड़ी हुई है तो उनका उपयोग कर जाए। जब चीजों का उपयोग नहीं होता है ना, तो वो चीज फिर हमारे घर में नकारात्मक चीजों को आकर्षित करती है दोस्तों। इसलिए ध्यान रखिए, अगर आपके घर में कोई अनुपयोगी चीज है तो उनका उपयोग करना शुरू कर दे। अगर उपयोग नहीं हो रहा है तो उनको थोड़ा सा हिला डुला ले, उनको दोस्तों अच्छे से स्वच्छ कर ले, उन पर गंगा जल का छिड़काव कर दे, ताकि अगर उन पर पहले से कोई नकारात्मक ऊर्जा है तो वो दूर हो जाए। साथ ही नकारात्मक ऊर्जाओं को दूर करना है। देखिए, हर घर में नकारात्मक ऊर्जा होती ही होती है। हमारे घर में बहुत सारी ऐसी चीजें हैं दोस्तों, मैं कई सारी चीजों के बारे में तो आपको बता भी नहीं पाऊंगा, बताने जाऊंगा तो वीडियो एक दो घंटे की बन जाएगी। लेकिन मैं अगर आपको इतना बोल दूं कि जो जो मैंने बताया है उसका ध्यान रख लेना। साथ ही अपने घर में नवरात्रि शुरू होने से पहले अच्छे से साफ सफाई कर लेना। जो अनुपयोगी चीजें हैं उनको घर से बाहर कर देना और जो चीजें पड़ी हुई है उनको गंगा जल का छिड़काव अवश्य लगाइएगा। दोस्तों, पूरे घर में गंगा जल का छिड़का लगाइए। गंगा जल का छिड़का लगाने से घर में नकारात्मक ऊर्जाओं का नाश हो जाता है और आपके घर में माता रानी तुरंत प्रभाव डालेगी।